हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल लेटेस्ट LEARN PHARMACY में। तो फाइनली आज से हम स्टार्ट करने जा रहे हैं अपनी बायोस्टैटिस्टिक की यूनिट नंबर सेकंड। जो पहला टॉपिक है वो क्या है, रिग्रेशन। देखिए अभी आपने जस्ट इसके वीडियो के पहले पढ़ा था कोरिलेशन क्या होता है। कोरिलेशन मैंने देखा था कि किन्हीं दो वेरिएबल्स के बीच में क्या रिलेशनशिप है। एग्जाम्पल के तौर पे हमने क्या समझा था कि मान लीजिए दो महाविश्वविद्यालय हैं, अब हमको जानना है कौन सा बेहतर है, तो उनके बीच में हम कोरिलेशन निकालेंगे, उनके स्टूडेंट का डाटा निकालेंगे, डाटा के हिसाब से उनका कोरिलेशन फाइंड आउट करेंगे, उस हिसाब से पता करेंगे कि कौन सा बेहतर है, तो उसी को बोलते हैं कोरिलेशन। अनदर एग्जाम्पल दिया था, जैसे कि अगर बाई चांस डीजल का रेट बढ़ जाए तो डीजल से हमारा क्या चलता है, ट्रक चलता है, तो ट्रक से चलने वाले जितने भी ट्रांसपोर्टेशन है, चाहे वो सब्जियां हो, वो चाहे परचून्स के सामान हो या कोई भी ऐसे सामान, चाहे फार्मास्यूटिकल्स के सामान हो, उन सब के रेट में बढ़ा हुआ आएगा, क्योंकि डीजल का तेल बढ़ेगा, डीजल का रेट बढ़ेगा तो जाहिर सी बात है ट्रांसपोर्टेशन चार्ज भी बढ़ेगा, और जब ट्रांसपोर्टेशन चार्ज बढ़ेगा तो जाहिर सी बात है कि उसका जो असर होगा आपको उस सामान के ऊपर जिसको आप ट्रांसपोर्ट कर रहे हैं उसके ऊपर आपको देखने को मिलेगा। तो ये चीज़ हमने कोरिलेशन में सीखी थी। लेकिन अब हम ऐसा कहें कि मान लीजिए कि आपको साल दर साल, मतलब एक पहले 2001 में डीजल का रेट इतना तो ट्रांसपोर्टेशन इतना हुआ, 2012 में इतना था तो इतना हुआ, 2013 में इतना था तो ट्रांसपोर्टेशन इतना हुआ। अब हम कहेंगे कि 2025 में अगर डीजल का रेट इतना होगा तो ट्रांसपोर्टेशन चार्ज क्या होगा। तो आप जब भविष्य वाली चीज़ें निकालेंगे, इसका मतलब क्या है कि एक वेरिएबल दिया रहेगा और दूसरे को आपको निकालना रहेगा। जबकि कोरिलेशन में क्या होता था कि आपको दोनों वेरिएबल दिए रहते थे, उनके बीच में रिलेशनशिप को निकालना था। और रिग्रेशन में आपको क्या करना है कि एक वेरिएबल की वैल्यू आपको पता होगी, उसी का यूज करके आप दूसरे वेरिएबल को निकालेंगे, इसी को क्या बोलते हैं, रिग्रेशन। तो अगर हम सिंपल से डेफिनेशन समझे तो क्या होती है, regression is the statistical tool. Statistical tool क्या होता है कि जो हमको एक ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन दे, मतलब हमको बताए, which are used to estimate और predict the unknown value of one variable from the known value of another variable. इसका मतलब क्या हुआ कि वहां पर हमारे दो वेरिएबल्स होंगे, दो या दो से अधिक वेरिएबल हो सकते हैं, एक होगा हमारा क्या डिपेंडेंट, एक होगा इंडिपेंडेंट। तो जो हमारे इंडिपेंडेंट होगा उसके ऊपर कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, वो ऑलरेडी आपका गिवन रहेगा, ठीक, वो वेरिएबल जो इंडिपेंडेंट होगा वो ऑलरेडी आपका गिवन रहेगा। अब अगर हम इंडिपेंडेंट वैल्यू में कोई भी बढ़ावा करते हैं तो उसका डिपेंडेंट वैल्यू में क्या असर पड़ेगा, इसी चीज को समझने के लिए हम रिग्रेशन का यूज करते हैं। अब आप अगर फार्मास्यूटिकल एग्जांपल के तौर पे देखें तो मान लीजिए कि आपकी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है, आज आप 100 टैबलेट बना रहे हैं, कल आप 200 टैबलेट बनाएंगे, ऐसे ऐसे धीरे धीरे आपकी कंपनी बढ़ोतरी में जाएगी, वृद्धि करती जाएगी, तो धीरे धीरे आप 1000 टैबलेट बनाएंगे, 2000 टैबलेट बनाएंगे, 5000 टैबलेट बनाएंगे। तो उसी को हिसाब में रखते हुए आप ये एस्टिमेट निकालेंगे कि 2050 तक हम कितने टैबलेट बना सकेंगे। तो हमारी जो वेरिएबल होगी वो एक डिपेंडेंट रहेगी, एक इंडिपेंडेंट रहेगी। तो जो डिपेंडेंट रहेगी उसको आपको फाइंड आउट करना पड़ेगा, इंडिपेंडेंट आपकी दी रहेगी, ठीक है ना। तो यहाँ पे बात आती है एग्जाम्पल के तौर पर, मान लीजिए कि कोई हमारा डाटा है, रॉ डाटा है हमारा, अगर कोई 8 की वैल्यू मतलब 22 है, अगर हम कोई कर्व बना रहे हैं तो 8 की वैल्यू 22 है, 4 की वैल्यू 44 है, 6 की वैल्यू 36 है, 7 की वैल्यू 42 है। तो उसी प्रकार से हमको 5 की वैल्यू निकालना है। तो सिंपल सा इस 5 और इसको छोड़ देंगे और इतने का हम रिग्रेशन निकालेंगे। अभी हम आगे चल के जब फार्मास्यूटिकल एग्जाम्पल में इसके सोल्यूशन करेंगे तब हम समझेंगे कि कैसे इसको निकालेंगे, ठीक है। तो इसको हम क्या करेंगे, Regression पॉइंट निकालेंगे, उसके बाद x का मान हम पाँच रख के y का मान हम निकाल लेंगे तो हमारा y यहाँ पे मिल जाएगा, ठीक। In this value x given रहेगा और फाइंड आपको क्या करने का y from the following data, इस डाटा के माध्यम से। अब बात आती है Regression analysis क्या होती है। तो regression analysis provide the estimate of the value of dependent variable which is to be find. मतलब कहने का क्या है कि जिसको आपको फाइंड करना है from the value of independent variable which are given, जो कि आपको गिवन रहेगा। देखो एग्जांपल के तौर पर ट्रांसपोर्टेशन का देख लें या हम अपने मैन्युफैक्चरिंग यूनिट का देख लें या किसी भी ऐसी चीज़ का देख लें जिसकी वैल्यू किसी दूसरे पे डिपेंड करती हो। एग्जाम्पल अगर मैं आपको सिंपल से दूं कि एक कोई कॉलेज खुला, ठीक है, कॉलेज खुला, अब कॉलेज में क्या हुआ कि फैकल्टी अच्छी थी, प्रैक्टिकल अच्छे हो रहे थे, तो वहाँ से बच्चे ज़्यादा निकलने लगे, तो वहाँ की फीस जो होगी वो बढ़ा बढ़ाने की कोशिश करेंगे। तो जो फीस बढ़ रही है तो इस हिसाब से आके मतलब आज एक साल में इतना फीस बढ़ी तो हमारा गवर्नमेंट ने बारह परसेंट अठारह परसेंट जी एस टी लगा दी तो इतनी बढ़ गई। उसी प्रकार से दो हज़ार पचास में इसकी फीस कितनी होगी उसी मार्केट वैल्यू के आधार पर। जैसे शेयर मार्केट आप देखते हैं, शेयर मार्केट में हमने क्या देखा कि आज अगर इसकी वैल्यू इतनी है और ये टू पॉइंट फाइव की दर से वृद्धि कर रही है तो आने वाले दो हज़ार पचास में इसकी वैल्यू कितनी होगी। जैसे भारत की अर्थव्यवस्था का वो निकाला गया कि इसकी वृद्धि रेट कितनी है, फाइव पॉइंट टू परसेंट है, तो फाइव पॉइंट टू परसेंट अगर आज है तो दो हज़ार चालीस में कितनी होगी, तो फाइव पॉइंट टू परसेंट आपका एक्स यहाँ पे दिया रहेगा, आपको वाई निकालना है, बाकी आपके पिछले जो डाटा रहेंगे उससे आपको Regression analysis करनी है। अभी जब आप इसका एग्जाम्पल, मैथमेटिकल एग्जाम्पल जब सॉल्व करेंगे तो आपको और अच्छे से समझ में आएगा कि मैं कहना क्या चाह रहा हूँ, ठीक है। बेसिकली जो टाइप्स होते हैं हमारे रिग्रेशन के वो चार टाइप के होते हैं। एक सिंपल Regression होता है, एक Multipleregression होता है, एक लीनियर होता है, एक नॉन लीनियर। लेकिन हमको केवल दो ही पढ़ना हमारे सिलेबस में दो है, एक सिंपल Regression जिसको हम थोड़ा डीप में पढ़ेंगे और Multipleregression के डेफिनेशन, ऑब्जेक्टिव एंड उसके कुछ फॉर्मूलेस के आधार पर उसको हम वहाँ पे एनालिसिस या फाइंड आउट करेंगे, ठीक। अब एप्लीकेशन ऑफ Regression analysis, मतलब Regression analysis हम पढ़ते क्यों हैं, क्या इसका एप्लीकेशन है, तो use to know the relationship between the different value variables. कहने का मतलब क्या है कि जो डिफरेंट वेरिएबल्स हैं उनके बीच में क्या रिलेशनशिप्स हैं इसको जानने के लिए। एग्जांपल के तौर पे अगर हमारे इंडिया की जो वृद्धि दर है फाइव पॉइंट टू परसेंट है एज कंपेयर टू टू थाउजेंड फोर्टीन, तो आने वाले दो हज़ार, दो हज़ार तीस में, दो हज़ार पैंतीस में इसकी ग्रोथ रेट क्या होगी, तो रिलेशनशिप निकल जाएगा आपका। You to find out the value of dependent from the value of independent variable, मतलब कहने का क्या है कि हम जो हमारी डिपेंडेंट वैल्यू होगी उसको हम फाइंड आउट कर लेंगे, ठीक है ना। And you to find out the coefficient of correlation and coefficient of determination, मतलब कहने का क्या जो हमने कोरिलेशन अभी पढ़ा था तो उसका जो कोफिशिएंट होगा उसको भी हम Regression के माध्यम से निकाल सकते हैं। And use to the quality, check the quality in the corporate sector, जो कॉर्पोरेट सेक्टर है उनमें जो हमारे जो जितने भी हमारे यूटेंसिल्स वगैरह सामान वगैरह होते हैं उनकी क्वालिटी को चेक करने के लिए इसका यूज किया जाता है। तो सिंपल से अगर Regression आपसे पूछता है इन दो नंबर में तो आपको उसकी डेफिनेशन लिखनी है, उसको कुछ इसका एप्लीकेशन भी लिख देने हैं। अगर आपसे एप्लीकेशन पूछता है तो आप यहाँ पर एप्लीकेशन भी उसके लिख सकते हैं, ठीक है। अब अगर आप अपने सिलेबस में देखेंगे, ठीक है, तो वहाँ पर आपको एक पॉइंट देखने को मिलेगा, curve fitting method, curve fitting by least square method. देखिए इसका सिंपल सा मतलब है, आप बहुत सारी बुक्स में देखेंगे लेकिन ये कंटेंट आपको देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि ये जो है हमने राम नारायण की जो स्टैटिस्टिक की ओरिजिनल बुक है वहाँ से ये कंटेंट उठाया है, इसीलिए इसमें ज़्यादा टाइम लग गया। अदरवाइज आपको वीडियो कभी मिल जाती, क्योंकि ये जो कंटेंट था कहीं नहीं मिल रहा, कहीं नहीं मिलेगा आपको, बस आप यहाँ पे देखते रहिए, ठीक है। तो सबसे पहले बात करें Leastsquaremethod होता क्या है। सिंपली जो Leastsquaremethod होता है is a mathematical procedure होता है for finding the best fit curve to given paraset of the data by minimising the sum of square of the errors या residual of the point from the curve. अब एग्जाम्पल के तौर पे हम समझते हैं, आपने आप ग्राफ बनाते हैं, ग्राफ बनाने के बाद उसको स्लोप बनाते हैं। अब उसमें आप देखते हैं, जैसे एग्जाम्पल के तौर पे आ, हम सीधा एग्जाम्पल पे आते हैं, ठीक। मान लीजिए कि अगर आपने ग्राफ बनाया, ठीक है ना, और आपने क्या दिया, एनालिसिस कर रहे थे, आपने पॉइंट पॉइंट मतलब बिंदी रखी, पॉइंट पॉइंट, लेकिन आपको क्या चाहिए, सिंपल मतलब लाइन कर्व चाहिए। तो आप क्या करेंगे, ये वाले मतलब लास्ट लाइन को और फर्स्ट लाइन को देखेंगे, जिसमें सीधी लाइन बनी उसको आप एक से दूसरे को मिला देंगे, तो ये आपका क्या बन जाएगा, एवरेज कर्व बन जाता है। अब इसी एवरेज कर्व को हमको देखना है कि अगर हम इस पॉइंट से इस पॉइंट को मिलाएंगे तो क्या मिलेगा, अच्छा रहेगा, या हम इस पॉइंट को इस पॉइंट से मिलाएंगे तो हमारा जो ग्राफ मिलेगा वो ठीक लगेगा। मतलब ठीक लगने का मतलब क्या है कि उसकी जो वैल्यू होगी वो ज़्यादा अच्छी होगी। अभी एग्जांपल समझिए, यहाँ पे देखिए, मान लीजिए कि यहाँ पे डाटा दिया हुआ है, डाटा में इंडिपेंडेंट और डिपेंडेंट वैल्यू दी गई है जो कि एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ है, एक तीन तीन पाँच तीन पाँच छः। अब हमने क्या किया कि इसका एक ग्राफ बनाया, सिंपल सा एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस पे हमने एक ग्राफ बनाया। उसके बाद हमने सिंपल सा यहाँ पे लिया, मान लीजिए कि आपकी एक पे वैल्यू एक थी तो हमने एक पे वैल्यू एक रख दी, ठीक ना। दो पे वैल्यू हमारी कितनी थी, तीन थी, तो दो की वैल्यू हमने तीन यहाँ पे मतलब बिंदी रख दिया, मतलब पॉइंट रख दिया। तीन की वैल्यू भी तीन थी, तीन की वैल्यू भी तीन यहाँ पर आपने देख लिया। चार की वैल्यू पाँच थी तो चार की वैल्यू हमने पाँच यहाँ पर रख दिया, ठीक है, सिंपल सा कर। अब ऐसे ऐसे हम अपनी पूरी वैल्यू रखते चले जाएंगे। अब हमने देखा कि यहाँ पर पॉइंट मिला, यहाँ पॉइंट मिला, यहाँ पॉइंट मिला, यहाँ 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 पॉइंट मिला। अब हम देखेंगे कि अगर हम इस पॉइंट को इस वाले पॉइंट को इस वाले पॉइंट से अगर मिला देंगे तो जो हमारी लाइन बन रही है वो सीधी लाइन भी बन रही है, और हमको ये देखने को मिला हमारा जो कर्व होगा वो एवरेज में भी आ रहा है। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, जितने भी हमारे पॉइंट हो गए उस पॉइंट को जोड़ के मतलब उस पर हम अपने पटरी स्केल से क्या करेंगे, स्केलिंग कर लेंगे। उसके बाद उसका जितना भी एरर होगा या जितना भी डेविएशन होगा उसको यहाँ पे लिख देंगे। तो इसी को क्या बोलते हैं, स्टैंडर्ड एरर या रेजिडुअल। अभी आप जो आपका नेक्स्ट टॉपिक है ना स्टैंडर्ड एरर, वो वहाँ पर ही आपको काम आएगा, ये भी आप वहाँ पे लिख सकते हैं, ठीक है ना। इसलिए मैंने दोनों कॉम्बिनेशन में बताया। अब हमने यहाँ क्या किया, यहाँ पे अभी हम इसका मतलब समझेंगे कि इस ग्राफ इस ग्राफ का मतलब क्या है। दूसरा ग्राफ हमने बताया बनाया, दूसरा ग्राफ में हमने देखा कि एक की वैल्यू यहाँ पे उसी प्रकार से हमने वैल्यू रख दी, लेकिन अब हमने क्या किया कि इस वाले यहाँ पे हमने इसको चूज किया था, लेकिन यहाँ पे हमने इस वाले पॉइंट को चूज किया, इस वाले पॉइंट को हमने लास्ट में मिलाया, तो हमको देखने को मिला कितने जितने हमारे डेविएशन था उसको स्केलिंग कर ली। अब हम यहाँ पे फार्मूला लगाएंगे समेशन ई स्क्वायर, और जितना भी रेजिडुअल एरर होगा उसका स्क्वायर करके हम इसको फाइंड आउट करेंगे। तो सिंपली आप यहाँ पे देख सकते हैं वन पॉइंट सेवन का है, यहाँ पर है मतलब डेविएशन देखने को मिला तो हमने 1.7 का स्क्वायर कर दिया, यहाँ पे जीरो का डेविएशन जीरो का हमने स्क्वायर कर दिया, 0.2 माइनस जीरो का स्क्वायर हो गया, ठीक है। यहाँ पे एक का डेविएशन देखने को मिला, एक कर दिया, जीरो पॉइंट सात का स्क्वायर, जीरो पॉइंट सेवन का स्क्वायर कर दिया, उसके बाद जीरो पॉइंट टू का स्क्वायर, जीरो का स्क्वायर। अब उसी प्रकार से इसमें भी जितने डेविएशन थे, एरर थे, हमने देख लिया, स्केलिंग कर ली, उसके बाद इसको स्क्वायर कर दिया। अब फर्दर इसको कैलकुलेट करेंगे तो इसको कैलकुलेट करने पर इसका जो समेशन ई स्क्वायर है वो 4.46 आया, जबकि इसका जो हमारा समेशन ई स्क्वायर है उसका 5.14 आया। तो अब हम यहाँ पे देखेंगे किसकी वैल्यू ज़्यादा है, मतलब एरर हमको कहाँ पे देखने को मिली, तो वैल्यू इसकी ज़्यादा है, तो इसका मतलब ये जो हमारा ग्राफ है ये ग्राफ एज कंपेयर टू इसके, मतलब 4.46 के एज कंपेयर टू इसके, ये हमारा ग्राफ ज़्यादा सुटेबल है, ज़्यादा अच्छा है, ज़्यादा वैल्यूएबल है एज कंपेयर टू इसके। तो इसी को बोलते हैं क्या, Curve Fitting, मतलब कर्व को फिट किया जाता है। इसी प्रकार से आप और भी डाटा ले सकते हैं, ठीक है। जैसे हमने यहाँ पर इस पॉइंट से इस पॉइंट को मिला, उसी प्रकार से आप यहाँ वाला पॉइंट यहाँ से मिला, उसी प्रकार से ये वाला पॉइंट आप यहाँ से मिला सकते हैं, तो आपको डेविएशन और देखने को मिलेगा। उसी प्रकार से आप इस पॉइंट को सिंपल सा इस पॉइंट से मिला सकते हैं, तो आपको और डेविएशन देखने को मिल सकता है। तो जिस भी डेविएशन की वैल्यू सबसे ज़्यादा कम होगी उसी कर उसी ग्राफ को हम अपने जो डाटा होगा, जो रिसर्च पेपर होगा, जो मेथोडोलॉजी होगी, जो थीसिस होगी, उसी ग्राफ को हम उसमें इंक्लूड करेंगे। और इसी को, इसी चीज़ को करने के लिए जो हमारे पीएचडी वाले होते हैं, जिनको थीसिस लिखनी पड़ती है, अपना आर्टिकल पेपर जिनका होता है, इसी मेथड को यूज करके अपने जो कर्व होते हैं उसको फिट करते हैं और स्टैंडर्ड कर्व ला करके आपको देते हैं, तभी आपको मिलता है एक स्टैंडर्ड कर्व। उसके हिसाब से आप अपने को कंपेयर कराते हैं और अपनी वैल्यू को देते हैं, ठीक है ना। तो ये था curve fitting method by the least square method, ठीक है। अब Leastsquaremethod में ही फिटिंग लाइंस है, y equal to A plus B and x equal to A plus Y. देखिए इस चीज को समझिएगा कि मैं इसमें कहना क्या चाहता हूँ, तो ये आपका नेक्स्ट टॉपिक है। इसमें आप कहने का मतलब क्या है कि y equal to A plus B का फार्मूला है, इसके आधार पे आपको जो भी रिग्रेशन है उस रिग्रेशन को सॉल्व आउट करना है। तो फर्स्टली रिग्रेशन इक्वेशन क्या होती है, use to the regression equation because there are two regression line, क्योंकि यहाँ पे दो रिग्रेशन लाइन, एक डिपेंडेंट होती है एक इंडिपेंडेंट होती है, जिसको y और x से हम जानते हैं, ठीक है ना। If there are two variables, अगर हम दो वेरिएबल्स की बात करें, एक का है x है दूसरा क्या है y, तो जो उसका जो दो रिग्रेशन वैल्यू इक्वेशन बनेगा, तो पहला क्या बनेगा, regression equation of x on y, मतलब कहने का मतलब क्या है x on y, मतलब x के ऊपर y, तो मतलब हम वहां पर डिपेंडेंट वैल्यू हमारी कौन सी हो जाएगी, सिंपल सा x हो जाएगी, और इंडिपेंडेंट वैल्यू हमारी क्या हो जाएगी, y हो जाएगी, ठीक है ना। तो जो इसका फार्मूला बनकर मिलेगा x equal to A plus B Y मिलेगा, ठीक। To calculate the value of A and B following equation are. अब यहाँ पर हमको ए और बी का जो भी हमारी वैल्यू निकालनी होगी, तो उसके लिए हम जो फार्मूला होगा समेशन एक्स, समेशन एक्स आपका जब आप किसी मतलब देखेंगे डाटा को देखेंगे तो समेशन एक्स निकालते हैं। एन क्या है आपका नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन है, कितने नंबर, ए आपको फाइंड आउट करना है, बी आपको फाइंड आउट करना है, और समेशन वाई आपका उस एग्जाम्पल में दिया रहेगा।
नेक्स्ट क्या है, summation X Y equal to A summation Y plus B summation Y का स्क्वायर। अभी हम जब इसका एग्जांपल समझेंगे ना तब आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा कैसे निकाला जाता है, ठीक। उसी प्रकार से हमने एक्स ऑन वाई का देख लिया। अब यहाँ पे हम देखेंगे वाई ऑन एक्स का, मतलब वाई वहाँ पे डिपेंडेंट होगा और एक्स यहाँ पर इंडिपेंडेंट होगा। तो Y equal to A plus B X. To calculate the value of A and B following equation are use, मतलब इस इक्वेशन का यूज हम करेंगे। Summation Y equal to number of observation into A plus B summation Y and summation X Y equal to N summation Y plus B summation X square. देखिए कुछ नहीं है, बस यहाँ पर यहाँ पर हमने एक्स ऑन वाई लिया था तो वहां पर हमने क्या पहले रखा समेशन एक्स रखा और यहाँ पे वाई रखा, उसी को उल्टा कर दीजिए। समेशन वाई को अगर आपका निकालना होगा तो जहाँ पे समेशन एक्स था वहां पे आप समेशन वाई कर दीजिए, ठीक है ना। उसके बाद आपकी यहाँ पे वैल्यू, यहाँ पर ये एक्स है, ठीक है। उसके बाद आपकी वैल्यू फाइंड आउट हो जाएगी, आप आसानी से उसको कैलकुलेट आउट कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ भी आपका एक्स है, ये हो गया आपका क्या रिग्रेशन इक्वेशन हो गया। अब हम इसके एग्जाम्पल के ऊपर देखते हैं, मतलब जो मैंने आपको ये फार्मूला दिखाया इसको कैसे कैलकुलेट करेंगे, ठीक। तो ये देखिए ये मेथड उतना ईजी भी नहीं है, बस ईजी है, बस आपको डाटा अच्छा मिलना चाहिए। देखिए एक डाटा हमारा दिया हुआ है कि data given obtain two regression equation, मतलब आपको यहाँ पे दो रिग्रेशन इक्वेशन आपको निकालनी है, ये आपका डाटा है। तो रिग्रेशन का फॉर्मूला भी मैंने आपको जस्ट बताया, summation X equal to N A plus B summation Y, summation X equal to A summation Y plus B summation Y square, ये आपका हो गया। अब आपको यहाँ पे जरूरत किस किस की चाहिए, सिंपल से देखिए एन की जरूरत है, समेशन वाई की जरूरत है और समेशन वाई स्क्वायर की जरूरत है और समेशन एक्स वाई की जरूरत है, ठीक। तो यहाँ पर आपको इन चीज़ की जरूरत है। तो सिंपली हम अपना टेबल ड्रॉ करेंगे, इसमें हमारा एक्स वाई दिया हुआ है, एक बार एक्स स्क्वायर निकालेंगे, दूसरे बार वाई स्क्वायर निकालेंगे, उसके बाद एक्स वाई, क्योंकि अगर आप यहाँ पे दोनों वैल्यू दो रिग्रेशन इक्वेशन निकालिए तो एक्स ऑन ऑन वाई और वाई ऑन एक्स दोनों हमको निकालना है, तो हमको वाई स्क्वायर की भी जरूरत पड़ेगी, ठीक है। तो सिंपल सा हमने टेबल ड्रॉ कर लिया, पाँच तीन दस आठ नौ हमारे डाटा से आ गए, आठ बारह छः पाँच चौदह हमारे डाटा से आ गए। इसके बाद एक्स स्क्वायर कर देंगे तो पाँच का स्क्वायर पच्चीस, तीन का स्क्वायर नौ, दस का स्क्वायर सौ, आठ का स्क्वायर चौंसठ, नौ का स्क्वायर इक्यासी। उसी प्रकार से वाई का स्क्वायर कर देंगे, आठ आठ चौंसठ हो गया, बारह का एक सौ चौवालीस होता है, छः का छत्तीस, पाँच का पच्चीस और फोर्टीन का स्क्वायर आपका वन नाइन्टी सिक्स हो जाएगा। उसी प्रकार से हम एक्स वाई निकालेंगे तो आठ पंचे चालीस, बारह तीन छत्तीस, दस छक्के साठ हो गया, आठ पंचे चालीस हो गया और चौदह गुणे नौ आपका एक सौ छब्बीस हो गया। इसी प्रकार इसका सबका समेशन निकालें, summation X equal to thirty five, summation Y equal to forty five, summation X square का two seventy nine, summation Y square का four sixty five and X Y का जो हमारा समेशन एक्स वाई आपका आएगा तीन सौ दो आएगा। अब इक्वेशन पे आप सिंपल से रख दिए तो एक्स ऑन वाई के लिए हमारा क्या था, X equal to A plus B Y, और उसको हमने क्या है सिंपल सा हमारा क्या था यहाँ पर summation X equal to N A, मतलब एन का मान आपका पाँच हो गया, उसके बाद आपका फोर्टी फाइव यहाँ पर समेशन वाई हो गया, ठीक है ना, एन बी, तो हमको सिंपल सा यहाँ पर इसका मान रख दिया। उसी प्रकार से दूसरे का भी हमने मान यहाँ पर summation X Y equal to और आपका यहाँ पे क्या था summation Y, sorry summation Y A summation Y और यहाँ पर हमारा क्या था सिंपल सा समेशन वाई स्क्वायर बी, ठीक। तो यहाँ पर हमने उसका सिंपल सा यहाँ से मान रख दिया तो पैंतीस से equal to five A plus पैंतीस equal to five A plus पैंतालीस बी, ये क्वेश्चन फर्स्ट हो गई, और तीन सौ दो इक्वल टू पैंतालीस ए प्लस चार सौ पैंसठ बी, यहीं से हमने सबको डाटा यहाँ से उठा लिया। अब क्या करेंगे, कि हमको यहाँ पर ए को हटाना है, मतलब इस ए को हमको हटाना है, तो इसको हमको बराबर करना पड़ेगा। तो अब हम यहाँ पे कैलकुलेशन करेंगे क्या कि हम इसमें किससे गुणा करें कि ये हमारा 45 हो जाए, क्योंकि पैंतालीस ए को हटाना तभी हमारी बी की वैल्यू आएगी, इसी को कहते हैं रिग्रेशन इक्वेशन, ठीक है। तो हमको सिंपल से अगर हम देखेंगे तो नौ से अगर यहाँ पे हम गुणा कर दें, गुना कर दें तो नौ पचे पैंतालीस, पैंतालीस पैंतालीस से कट जाएगा, हमारी बी की वैल्यू हमको यहाँ पे मिल जाएगी। बी एक्चुअल में क्या होगा, तो सिंपल से आप यहाँ पे नौ से मल्टीप्लाई कर दीजिए। तो अगर नौ से आप पैंतीस को मल्टीप्लाई करेंगे तो तीन सौ पंद्रह आएगा, और नौ पचे पैंतालीस हो गया, और पैंतालीस को नौ से तो चार सौ पाँच, ये आपका इक्वेशन नंबर थ्री हो गया। अब फर्दर आप क्या करेंगे कि जो हमारी इक्वेशन नंबर दो है उसमें से हम इक्वेशन नंबर तीन को घटा देंगे, ठीक। तो यहाँ पर हमने क्या किया, इक्वेशन नंबर जो हमारी तीन थी उसमें से हमने इक्वेशन नंबर दो को घटा दिया, तो तीन सौ पंद्रह पैंतालीस से चार सौ पाँच भी माइनस तीन सौ दो बराबर पैंतालीस से प्लस पैंतालीस। अब यहाँ से पैंतालीस पैंतालीस से कट गया, अब आपका यहाँ पे बचा क्या, तेरह, तीन सौ पंद्रह में से तीन सौ दो जाएगा तेरह बचेगा, पैंतालीस पैंतालीस कट गया, और चार सौ पाँच में से चार सौ पैंसठ जाएगा तो आपका साठ बचेगा, तो यहाँ पे माइनस साठ आपका यहाँ पे बी बच गया, क्योंकि चार सौ पाँच में से चार सौ पैंसठ जा रहा है, ना कि चार सौ पैंसठ में से चार सौ पाँच। तो आपके बी की वैल्यू आपकी क्या है कि माइनस सिक्सटी बाई थर्टीन, जिसकी वैल्यू आपके जीरो पॉइंट टू टू होगी, ठीक। अब उसके बाद फर्दर आप क्या करेंगे, Substituting the value of b in equation first. आप क्या करेंगे, इक्वेशन फर्स्ट में आप क्या करेंगे, इस b की वैल्यू को घटा देंगे। तो b की वैल्यू आप सिंपल सा देख सकते हैं कि यहाँ पर इक्वेशन फर्स्ट में 45 बी था, तो यहाँ पर हम 0.22 रख दिए, तो पैंतालीस पैंतीस equal to five a plus forty five और 0.22 मल्टीप्लीकेशन में। अब इसको जब हम गुना करेंगे पैंतालीस बराबर फाइव ए, और जब इसको इसको गुणा करते हैं माइनस नाइन पॉइंट नाइन यहाँ पर इसका आएगा। अब फाइव इक्वल टू पैंतीस ए प्लस पैंतीस प्लस नाइन पॉइंट नाइन, तो five equal to forty four point nine. अब ए इक्वल टू आपका forty four point nine by five, total value आपकी 8.98 आई, तो आपकी ए की वैल्यू कितने आ गई, आठ दशमलव नौ आठ आ गई। अब हम आपसे यहाँ पे कहें कि अगर यहाँ पे हमारी दूसरी किसी की वैल्यू दी हुई है तो हम सिंपल से अगर हमको निकालना होगा तो यहाँ पर हम सिंपल सा उसकी वैल्यू रख देंगे और वैल्यू निकालने के बाद उस रिग्रेशन इक्वेशन वहाँ पर हम निकाल लेंगे। तो ये इसका पहला एग्जाम्पल था, ठीक है ना। उसके बाद putting the value of A and B in equation second, कहने का मतलब क्या है कि आप क्या करेंगे, जो उसकी वैल्यू होगी उसको हम अपने जो हमारे main equation x equal to a plus b y वहाँ पे इक्वेशन को फिट कर देंगे। तो x इक्वल टू ए की वैल्यू आपकी अभी मैंने जस्ट निकाला एट पॉइंट नाइन एट आया और वाई बी की वैल्यू जीरो पॉइंट टू टू आई थी, तो x equal to eight point nine eight plus zero point two two y. अब हम आपसे कहें कि हमने इस डाटा में क्या किया, इस डाटा के रिग्रेशन इक्वेशन निकाला। अब हम आपसे पूछें कि अगर x की वैल्यू हम यहाँ पे कर दें 50 तो y की वैल्यू क्या होगी। तो सिंपल सा आप इसी इक्वेशन में x की वैल्यू 50 रख दीजिए, आपका y की वैल्यू यहाँ पे निकल जाएगी। उसी प्रकार से अगर मैं बोलूँ, अगर y की वैल्यू मैंने रख दी 96 तो आप x की वैल्यू बता सकेंगे। तो सिंपल सा x equal to eight point nine eight plus zero point two two और y को हम 96 से 96 से इसको मल्टीप्लीकेशन कर देंगे, आपकी यहाँ पे वैल्यू निकल जाएगी। देखिए यहाँ पर हमने आपको रिलेशनशिप बता दिया, रिग्रेशन इक्वेशन क्या होता है, x की वैल्यू कैसे निकाली जाती है, y की वैल्यू कैसे निकाली जाती है। अब रिग्रेशन इक्वेशन जब हम डेविएशन लेते हैं किसी भी चीज़ का तो वहाँ पे हम कैसे निकालते हैं, सेम उसी प्रकार से जैसा अभी हमने देखा regression of x on y, मतलब एक्स ऑन वाई के लिए x x minus mean, x square, x के बार का मतलब क्या होता है mean, equal to b x y y minus y bar और वाई वाई यहाँ पर हो गया y minus x minus x square का, यहाँ पर आपका आर आर का मतलब क्या होता है आपका कोरिलेशन, ठीक है, sigma sigma x upon sigma y मतलब इसका स्टैंडर्ड डेविएशन और वाई माइनस वाई बार। तो अगर हम जहाँ पे बी एक्स वाई अगर हमको निकालना होगा, मतलब इसी फार्मूले में अगर हम बी एक्स वाई कैसे निकालेंगे, क्योंकि हमारा एक्स भी दे रहेगा, एक्स बार भी दे रहेगा, वाई भी मिल जाएगा, वाई बार भी, लेकिन बी एक्स वाई कैसे फाइंड आउट करेंगे, तो इसके लिए जो फार्मूला क्या है, सिंपल सा आप क्या करिए, summation x y upon summation y square करिए, या summation x minus x bar y minus y bar upon summation y minus y bar. अगर इसको आप फाइंड आउट करेंगे तो सिंपल सा summation x y upon summation y square या b x equal to n summation x y minus summation x into summation y upon n summation y square minus summation y square. ये आपने अभी कोरिलेशन में देखा होगा, ठीक है ना, ये आपका फार्मूला है। उसी प्रकार से अगर वाई और एक्स करें तो जहाँ पर आपका एक्स है वहाँ पे वाई कर दीजिए और जहाँ पे वाई है वहाँ पर एक्स कर दीजिए, सिंपल से आपका वहाँ पे वाई और एक्स के लिए निकल आएगा। अब हम इसका एग्जाम्पल समझते हैं कि ये कैसे फाइंड आउट किया जाता है। सिंपली आप, क्योंकि एग्जाम्पल आपका मेन है, ठीक, तो सिंपली आपको यहाँ पर एक डाटा दिया गया है, एक्स की वैल्यू 14, 16, 21, 25, 18, 22, 27, 26, 20 एंड 21 दी गई है। वाई की वैल्यू आपकी इतनी दी गई अट्ठाईस, पैंतालीस, पचास, अड़तालीस, तैंतीस, उनतालीस, बीस, सैंतीस, छत्तीस, चौवालीस। आप क्या करेंगे फर्दर, आपको इसका क्या निकालना है, टू रिग्रेशन पॉइंट निकालना है। तो फार्मूला क्या है, एक्स ऑन वाई के लिए x minus x bar equal to b x y minus y bar, ठीक। तो बी एक्स वाई निकालने के लिए n summation x y minus summation x summation y upon n summation x square minus summation x का होल स्क्वायर, यह भी आपको फार्मूला मैंने जस्ट आपको बताया। और वाई ऑन एक्स के लिए सिर्फ सिर्फ जहाँ पर एक्स था वहाँ पे वाई कर दीजिए। तो हम सिंपल से हमको चाहिए क्या क्या, एन चाहिए, समेशन एक्स वाई चाहिए, ठीक है ना, समेशन एक्स चाहिए, समेशन वाई चाहिए, समेशन एक्स स्क्वायर चाहिए और समेशन एक्स चाहिए, और यहाँ पे हमारा समेशन वाई चाहिए, ठीक है ना, समेशन वाई चाहिए, ठीक। तो सिंपल सा फर्दर हम यहाँ पे जो आपका होगा ये वाई होगा, ये भी आपका वाई होगा, ठीक। तो फर्दर आप क्या करेंगे, सिंपल सा टेबल ड्रॉ करेंगे, एक्स वाई और यहाँ पर एक्स निकालेंगे तो एक्स माइनस एक्स बार होता है, मीन से आप इसको मतलब ये ऑलरेडी आप जान ही चुके हैं, मैंने आपको कोरिलेशन में बताया, मीन मीडियन मोड में भी बताया था कैसे निकाला जाता है, ठीक है ना। यहाँ पर एक्स स्क्वायर निकालेंगे, उसी प्रकार से वाई की वैल्यू रख के वाई स्क्वायर निकालेंगे, उसके बाद एक्स स्क्वायर निकाल लेंगे, ठीक है ना। तो सिंपल सा आप सिंपल सा देख सकते हैं, मीन हमने इसका जो निकाला दो सौ दस और दस वैल्यू है तो इक्कीस, इसका वैल्यू मतलब मीन कितना आया इक्कीस आया। तो अब इक्कीस में से अगर हम चौदह को मतलब चौदह माइनस इक्कीस करेंगे तो माइनस सात आएगा, सोलह माइनस इक्कीस माइनस पाँच आएगा। इस प्रकार इसको सब्सटीट्यूट करते चलेंगे तो आपकी एक्स की वैल्यू निकल आएगी और एक्स की वैल्यू को एक्स स्क्वायर निकाल लेंगे। उसी प्रकार से वाई की जो हमारी मीन था क्या तीन सौ अस्सी, तीन सौ अस्सी बटा दस तो अड़तीस इसका मीन आया, तो अड़तीस में से इसको मतलब सब्सटीट्यूट करते चलेंगे, सब्सट्रैक्ट करते चले जाएंगे, आपकी वाई की वैल्यू निकल आएगी, फिर इसका वाई स्क्वायर निकालेंगे, उसके बाद इसका एक्स वाई निकाल लेंगे, ठीक। तो आप सिंपल सा बी एक्स वाई आपको निकालना है, तो हमारा जो फार्मूला क्या था एन समेशन एक्स वाई, तो एन का मान हमारा दस है क्योंकि दस ऑब्जर्वेशन है, और समेशन एक्स वाई का मान माइनस फोर्टी फाइव, तो माइनस फोर्टी फाइव से इसको मल्टीप्लीकेशन कर दिया into summation x into summation y, summation x भी हमारा जीरो, समेशन वाई भी हमारा जीरो है, तो जीरो जीरो तो माइनस चार सौ चालीस बटा, और यहाँ पर हमारा क्या था एन समेशन एक्स का स्क्वायर माइनस समेशन एक्स का होल स्क्वायर, तो समेशन एक्स का स्क्वायर अगर हम यहाँ पे देखेंगे तो एक सौ बासठ आया, और समेशन जीरो एक्स का मान हमारा क्या है जीरो है, तो जीरो का स्क्वायर कर देंगे तो माइनस चार सौ चालीस बटा सोलह सौ बीस, क्योंकि किसी का भी स्क्वायर करेंगे तो उसकी वैल्यू एक आएगी, तो यहाँ तो उसका कोई मतलब नहीं है, ठीक।
तो चार सौ चालीस बटा सोलह सौ बीस पे तो इसकी जो वैल्यू आएगी माइनस जीरो पॉइंट टू सेवन यहाँ पे इसकी वैल्यू निकल आएगी, ठीक। तो हम सिंपल सा क्या करेंगे, इसकी वैल्यू रखेंगे एक्स माइनस एक्स बार, तो बी एक्स वाई की हमारी वैल्यू निकल आई, तो एक्स माइनस एक्स बार की वैल्यू ट्वेंटी वन आई थी क्योंकि मीन था, equal to B X Y B X Y की वैल्यू की जीरो पॉइंट टू सेवन आया, और Y minus Y bar, Y bar का मान कितना अड़तीस, इसका वाई का मीन कितना था अड़तीस था। अब इसको फर्दर हम कैलकुलेट करेंगे तो इस equal zero point two seven into Y minus thirty eight, और जहाँ पे माइनस इक्कीस था इधर लिखेंगे तो प्लस इक्कीस हो जाएगा, तो X equal to minus zero point two seven Y, Y से इसको मल्टीप्लीकेशन करेंगे, उसके बाद फिर दो जीरो दशमलव दो सात का अड़तीस से गुना होगा, तो इसका आएगा ten point two size plus twenty one, तो X equal to minus two point seven Y plus thirty one point three six, इसका फाइनल आंसर ये हो जाएगा एक्स की वैल्यू। उसी प्रकार से वाई और एक्स के वैल्यू हम निकालेंगे, तो जहाँ पर मैंने वाई किया था वहाँ पर एक्स लगा देंगे और सिंपल सा कैलकुलेशन कर देंगे। बस यहाँ पर एक चीज़ आपको देखनी हो कि यहाँ पर जो वाई स्क्वायर की वैल्यू होगी सेवन एट्टी फोर है, उसी को कैलकुलेट करेंगे तो जिसकी जो value zero point zero five six आएगी। अब इसी वैल्यू को उठा करके हम तो यहाँ पर आपकी किसकी बी वाई एक्स की वैल्यू निकल आई। आप क्या करेंगे, आप सिंपल सा इसको फार्मूले के ऊपर लगा देंगे, y minus Y bar equal to zero point minus zero point zero five six into X minus X bar की वैल्यू ट्वेंटी वन थी, ठीक। तो y minus thirty eight, Y bar की वैल्यू कितने थर्टी एट थी, equal to zero point zero five six plus one point seven seven six ये आपकी वैल्यू जाएगी, यहाँ पे माइनस रहेगा, ठीक। अब फर्दर जब इस माइनस अड़तीस को हम इधर लेके जाएंगे तो ये प्लस अड़तीस में बदलेगा कि नहीं बदलेगा, तो यहाँ पर हमारा क्या हो जाएगा सिंपल सा minus zero point zero five six into plus one point one seven six plus thirty eight. तो अब इसको हम प्लस मतलब इसको हम ब्रैकेट में कर दीजिए ना, और जब इसको आप क्या करेंगे मतलब जोड़ेंगे तो आपका थर्टी नाइन पॉइंट वन सिक्स आएगा। तो वाई की वैल्यू जो होगी zero point zero five six into thirty nine point one seven six इसकी वैल्यू आ जाएगी वाई की वैल्यू। तो इसी प्रकार से अगर आपसे अब हम पूछें कि हम एक्स की वैल्यू मान लीजिए कि अब इसमें मान लीजिए कि डाटा में एक्स की वैल्यू मान लीजिए फिफ्टीन है, तो आप क्या करेंगे फिफ्टीन से रख देंगे यहाँ पे, तो आपकी वाई की वैल्यू यहाँ पे निकल आएगी। अब मान लीजिए कि वाई की वैल्यू दी हुई है मतलब फोर्टीन दी हुई है, तो सिंपल से आप यहाँ पे वाई की वैल्यू रख देंगे तो आपका फोर्टीन मतलब एक्स की वैल्यू निकल आएगी। तो सिंपल सा रिग्रेशन इक्वेशन का क्या मतलब था, क्या मोटिव था, ये सारे एग्जाम्पल देख करके, ये सारे डेफिनेशन देख करके फार्मास्यूटिकल एग्जाम्पल के माध्यम से मैंने आपको समझाने की पूरी कोशिश की। अब इसमें जो नेक्स्ट टॉपिक आता है वो आता है Multipleregression. क्योंकि मल्टीपल जो रिग्रेशन है वो थोड़ा टफ पड़ जाता है और बायोस्टैटिस्टिक में केवल इसका definition and properties and application पूछा गया है, तो इस पर हम ज़्यादा डिस्कस नहीं करेंगे, जो आपके लिए इंपॉर्टेंट था उस पर हमने ज़्यादा डिस्कस किया। अब सिंपल से जैसे हमने कोरिलेशन देखा था, कोरिलेशन क्या होता है कि सिंपल सा किन्हीं दो वेरिएबल्स के बीच में क्या रिलेशनशिप है, और जब हमने मल्टीपल कोरिलेशन देखा था तो वहां पर हमने देखा था कि दो या दो से अधिक वेरिएबल्स के बीच में क्या रिलेशनशिप है। उसी प्रकार से रिग्रेशन हमने देखा कि एक का वैल्यू दे रही कि दूसरे की वैल्यू निकालनी पड़ेगी, लेकिन अब हमारी एक की वैल्यू के ऊपर किन किन की वैल्यू डिपेंड करेगी इसको हम निकालेंगे। मतलब कहने का मतलब क्या है कि किसी एक चीज का चार्ज बढ़ा तो उसका इफेक्ट किस किस पे, मान लीजिए ट्रांसपोर्टेशन चार्ज बढ़ा तो चाइना से आने वाले चार्जर, मोबाइल्स, इनके ऊपर क्या इफेक्ट पड़ेगा वो आएगा Multipleregression के अंदर, ठीक। तो multiple regressionanalysis is used for the predicting the unknown value of a variable from the known unknown value of the from the two और मोर वेरिएबल। कहने का मतलब क्या है, यहाँ पर हमारा नोन रहेगा, ठीक है।
Known value of the two or more variable, मतलब कहने का कि किन दो या दो से अधिक वेरिएबल की वैल्यू हमको पता रहेगी और हमको एक अननोन वैल्यू हमको वहाँ पे निकालना रहेगा। It is the model with one dependent and two or more independent value, जहाँ पे मेरी dependent value to be predicted रहेगी और इंडिपेंडेंट वैल्यू हमको गिवन रहेगी, ठीक। Multipleregression होगा आपके दो दो होता है, एक मल्टीपल लीनियर Regression होता है, एक मल्टीपल नॉन लीनियर Regression होता है। अब method of calculation जो इसका क्या है Multipleregression इक्वेशन का, तो पहला जो इक्वेशन क्या है हमारा regression plane of the X one X two और एक्स थ्री, मतलब जब X two X one X two X three दिया रहेगा तो एक्स वन हमको निकालो ए वन पॉइंट टू थ्री, मतलब एक हमारा क्या हो जाएगा यहाँ पे इंडिपेंडेंट वैल्यू जाएगा और दो हमारा टू थ्री हमारा क्या है डिपेंडेंट वैल्यू है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, यहाँ पर हमारी जो वैल्यू होगी वो हमारी इंडिपेंडेंट वैल्यू दी रहेगी और एक ही वैल्यू हमको निकालनी रहेगी यहाँ पर एक पे, तो एक करेंगे यहाँ पर एक लिखेंगे और दो तीन की वैल्यू लिखेंगे, इसको मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो आपका एक की वैल्यू निकलेगी। उसी प्रकार से B one one two one two का मतलब क्या है, जो आपकी वैल्यू होगी वो गिवन रहेगी इंटू थ्री, ठीक है, into X square plus B one three point two into X three, X three का वहाँ पे वैल्यू आप सिंपल सा रखेंगे। तो अगर हम इसकी वैल्यू निकालना चाहें तो अब हम वैल्यू निकालें B one point twelve point three या one two point three and मतलब डिपेंडेंट डिपेंडेंट की वैल्यू अगर हमको निकालना चाहे तो सिंपल सा इस फार्मूले का यूज करेंगे। तो summation X one equal to N A one point two three one हमारा क्या किया जाएगा इंडिपेंडेंट वैल्यू, टू थ्री आपका सॉरी वन आपका डिपेंडेंट वैल्यू और टू थ्री आपका डिपेंडेंट वैल्यू इंडिपेंडेंट वैल्यू हो जाएगा। उसी प्रकार से सिंपल सा इस मेथड का हम यूज करके इसको कैलकुलेशन करें। फिलहाल ये आपसे पूछेगा नहीं, इसलिए मैं इसको ज़्यादा डिस्कस नहीं कर रहा हूँ। अब सिंपल सा जो हमसे पूछा जाएगा उसके ऊपर हम आते हैं। Objective of the Multipleregression, मतलब क्या क्या ऑब्जेक्टिव है, to improve the anticipation of the dependent variable, जो हमारे डिपेंडेंट वेरिएबल उसका जो एंटिसिपेशन उनको इंप्रूव आउट करना, and independent value can be better interpret, और जो हमारी इंडिपेंडेंट वैल्यू होगा उसको अच्छे से इंटरप्रेट कर सके। The dependent variable only when one independent variable is considered, कहने का मतलब क्या है, कुछ आपका डिपेंडेंट वेरिएबल होगा वो only when one independent variable is consider, जब हमारी एक इंडिपेंडेंट वैल्यू कंसीडर की जाएगी तभी हम उसको अच्छे तरीके से निकाल सकेंगे डिपेंडेंट वेरिएबल्स को, ठीक है। To estimate the effect of single independent variable on the dependent variable, simple सा बात है कि हमारे सिंगल इंडिपेंडेंट वेरिएबल दिया रहेगा उससे हम डिफरेंट टाइप के मल्टीपल या डिपेंडेंट वेरिएबल निकाल सकेंगे। And to construct an equation in order to estimate the expected value and dependent variable, ठीक। तो ये चीज़ आपका हो जाएगा Multipleregression की इक्वेशन। अब जो हमारा सिलेबस में नेक्स्ट टॉपिक है वो स्टैंडर्ड एरर है। जब मैंने आपको ग्राफ के बारे में समझा रहा था तो वहाँ पे मैंने आपको ऑलरेडी समझाया था कि कैसे किया जाता है। तो स्टैंडर्ड को डिनोट करते हैं एस से of the regression coefficient, it is standard deviation of the estimate, मतलब एस्टिमेट का एक स्टैंडर्ड डेविएशन होता है जिसे हमको रेजिडुअल भी बोलते हैं, एरर भी बोलते हैं, ठीक। तो it is use in the hypothesis testing और कॉन्फिडेंस लिमिट। मैंने आपको ऑलरेडी शुरुआत में बताया था कि इसको जो आपको हाइपोथेसिस करते हैं, थीसिस वगैरह करते हैं, जो आपका रिसर्च पेपर वगैरह होता है उसमें इसका यूज किया जाता है, ठीक।
ग्राफ बना लिया वाई एक्स, ये ग्राफ मैं आपको ऑलरेडी समझा चुका कैसे यहाँ पे डेविएशन आपको देखने को मिलता है, इसी को बोलते हैं एरर। अब इसका फार्मूला क्या आता है, S Y X. Y X क्या है आपका, जो यहाँ पे हमारा जो वैल्यू दी है ये जो ग्राफ को दे वाई एक्स, तो यहाँ पे वाई एक्स है equal to under root summation Y minus Y E. Y E क्या है, जो आपका एरर है, जो आपको एरर देखने को मिला वही आपका समेशन उसका हो जाएगा Y E square upon N, ठीक है, जहाँ पे वाई एक्स का स्टैंडर्ड एरर है और वाई ई क्या estimated value of the Y और given value of the X जो कि गिवन आपको रहेगी, ठीक। तो समेशन एक्स वाई या सो एस एक्स वाई मतलब standard error X on Y क्या हो जाएगा आपका summation under root summation X minus X E का स्क्वायर अपॉन एन, या summation X S X Y क्या हो जाएगा सिग्मा। सिग्मा आपका सिंपल सा समझ सकते हैं कि स्टैंडर्ड डेविएशन आपका आ जाता है वन माइनस आर स्क्वायर, ठीक है, या S Y X equal to summation Y one minus R square. अब S standard error gives information about how wrong the regression model, मतलब जो आपने रिग्रेशन मॉडल निकाला हुआ है वो कितना गलत है या कितना सही है, ये हमको क्या बताता है, स्टैंडर्ड एरर बताता है, ठीक। The S become smaller when the data points are closer to line. अगर हमारा एस जो होगा वो कम होगा तो हमारा जो लाइन बनेगी, क्लोजर लाइन होगी, वो काफ़ी अच्छी होगी, ग्राफ आपका अच्छा होगा, और इसका मतलब क्या हो जाएगा कि ये जो आपकी वैल्यू है वो आपकी लाइन के बराबर में है। And smaller value are better because it indicates that the observation are closer to the fitted line. Simple से अगर आपकी वैल्यू स्मॉल आएगी, एरर आपका कम होगा, तो सिंपल सी बात है कि आपका जो लाइन होगी वो फिटेड होगी, क्लोजर होगी और आपका ऑब्जर्वेशन अच्छा होगा और आपकी वहाँ पर हाइपोथेसिस क्वालिफाई कर दी जाएगी। तो I hope आपको ये वीडियो समझ में आएगा। वीडियो अगर आपको समझ में आए तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना एंड कमेंट करके हमको जरूर बताना कि आपको वीडियो कैसा लगा। Thank you for watching the video from the latest learn pharmacy. बने रहिए, नेक्स्ट टॉपिक में मिलते हैं प्रोबेबिलिटी के साथ में।